हेलो एवरीवन, और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दो साल तक के बच्चों का जो माइलस्टोन होता है, जो नॉर्मल डेवलपमेंट होता है उसके बारे में कि दो साल तक के बच्चे जो हैं वो क्या-क्या कर लेते हैं और क्या-क्या कर लेने चाहिए। ऑल दो एक दो महीने आगे पीछे इट्स ऑल नॉर्मल, क्योंकि हर एक बच्चे का डेवलपमेंटल पेस डिफरेंट होता है। लेकिन बच्चा अगर सवा दो साल, ढाई साल हो गया, तब तक भी अगर उसने दो साल की माइलस्टोन को अचीव नहीं की है तो बिल्कुल आपको आपके जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर हैं उनसे कांटेक्ट करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहली चीज़ फिजिकल माइलस्टोन्स की बात करें तो दो साल तक के बच्चे जो हैं बैठना, पलटना, चलना, दौड़ना, दौड़ बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पाते, बट येस कुछ सेकंड के लिए वो दौड़ सकते हैं, बिना सहारे चल सकते हैं, बिना सहारे खड़े हो सकते हैं। तो ये सारी जो है फिजिकल माइलस्टोन। वर्बल माइलस्टोन की बात करें यानी कि स्पीच की बात करें तो दो साल तक के बच्चे एक वर्ड में छोटे-छोटे क्वेश्चन के आंसर्स दे देते हैं। कई बच्चे जो हैं वो धीरे-धीरे दो वर्ड्स को जोड़ के भी बोलना सीखते हैं, जैसे पानी दो, टॉय दो, मेरी मम्मा, इस तरह के वर्ड बोलते हैं, या एटलीस्ट मम्मा, या फिर अगर आपने उनसे कोई सवाल पूछा कि क्या तुमको खाना खाना है तो इधर they will say yes, हाँ, और वो कहेंगे नो। और कई बच्चे कभी-कभी जैसे खेलने वगैरह में बिजी हों तो वो एक एक्सेप्शन है कि मोस्ट ऑफ द टाइम आपका बच्चा जवाब दे रहा है, बट कभी-कभी उसको जवाब देने का मन नहीं है तो वो जो है इस तरह से गर्दन हिला के जवाब दे सकता है। सो दैट्स कम्प्लीटली नॉर्मल. छोटे छोटे कमांड्स, वन स्टेप कमांड्स दो साल तक के बच्चे आराम से समझने लगते हैं। जैसे कि आप बोलोगे वहाँ बैठ जाओ या फिर कप वहाँ रख दो, तो बच्चा जो है वो कप वहाँ पे रख देगा। कई बच्चे दो साल के आसपास एक दो महीने पहले या एक दो महीने बाद जो है टू स्टेप कमांड्स भी फॉलो करने लगते हैं कि वहाँ जाओ, जाके वो कप लेके आओ। तो आपने टू स्टेप कमांड दिया, जाओ और कप वापस लेके आओ, तो ये टू स्टेप कमांड हुआ। सो एटलीस्ट दो साल तक के बच्चे वन स्टेप कमांड समझने लगते हैं। आप सिंपली जब घर पे आ, किसी से बात करोगे तो वो कम्युनिकेशन भी थोड़ा बहुत बच्चा समझने लगता है और कई बार आके आपको उसका जवाब भी देता है, ठीक है। या फिर अगर जब आप बच्चे के बारे में बात करोगे तो बच्चा आपको गौर से देखेगा, क्योंकि वो इन चीज़ों को समझने लगता है कि आप उसके बारे में बात कर रहे हो। और दो साल के बाद बच्चे बहुत तेज़ी से अपनी वोकेबलरी को स्ट्रॉन्ग करते जाते हैं और इसमें आप उनकी कैसे हेल्प कर सकते हो। देखो, जैसे आप कभी अगर बच्चे को वॉक पे लेके गए, बच्चे ने कोई चीज़ देखी, जैसे कि ट्री देखा, पेड़ देखा, वो बोलेगा मम्मा ट्री, तो आप बोलोगे यस बेटा, this is a big green tree. आपने उसकी वोकेबलरी में बिग डाला और ग्रीन डाला, ठीक है। या फिर हाँ वो एक बड़ा सा हरा पेड़ है, तो आपने उसके डिक्शनरी में दो एक्स्ट्रा वर्ड डाले। इसी तरीके से जैसे घर पे बच्चे को आप खाना दे रहे हो, बच्चा बोलेगा यमी, तो आप बोलोगे जो भी आपने बनाई हुई है, बनाया हुआ है खाना उसका नाम लेके, जैसे कि यस बेटा फ़ूड is yummy, तो आपने एक और वर्ड ऐड किया कि फूड खाना टेस्टी है, खाना यमी है, या फिर food is tasty and yummy. तो इस तरीके से आप बच्चे की वोकेबलरी को इंक्रीज करने में हेल्प करोगे। इसके साथ ही साथ दो साल के बच्चे जो हैं थोड़ा सोशल होना शुरू कर देते हैं, अपने एज के बच्चे के साथ खेलना शुरू कर देते हैं। अगर वो को प्ले ना करें, मतलब साथ में बैठ के एक दूसरे से बात करते हुए नहीं खेले, तो एटलीस्ट पैरेलल प्ले करते हैं, दूसरे बच्चों को ऑब्जर्व करना शुरू करते हैं। तो दो साल का बच्चा अगर आपका हो गया है तो उसे सोशली इन्वॉल्व कीजिए, बाकी बच्चों के साथ खेलने का मौका दीजिए, चाहे तो प्री स्कूल में भी आप डाल सकते हो, थोड़ी देर के लिए जो प्ले स्कूल होते हैं वहाँ डाल सकते हो, वहाँ काफ़ी बच्चे एक दूसरे के साथ खेलते हैं और एक दूसरे को देख के चीज़ें सीखते हैं। ये सारी चीज़ें बच्चे के डेवलपमेंटल माइलस्टोन को अचीव करने में हेल्प करेंगी। And believe me friends, birth till five years are very very important for child's development. पाँच साल तक का जो एज होता है बच्चों का बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको किसी भी टाइम पे लगे कि अगर बच्चा कहीं डेवलपमेंटली डिले हो रहा है तो बिल्कुल बेहिचक आप जो स्पेशलिस्ट होते हैं, जो थेरेपिस्ट होते हैं, उनकी हेल्प लें, इससे बच्चों को बहुत फ़ायदा होता है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे सारे नोटिफिकेशंस मिलें। और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर भी करें। और हाँ, अपने वैल्यूएबल फीडबैक और सजेशंस भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। Thank you so much for watching this video. Bye.